जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। 14 जून को है योगिनी एकादशी, तो आइए जान लेते हैं योगिनी एकादशी व्रत कथा, इसका महत्व, पूजा विधि, शुभ मुहूर्त और कब कर सकेंगे हम अपने व्रत का पारण। तो आषाढ़ के कृष्ण पक्ष की एकादशी को योगिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है, उपवास रखा जाता है। इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा करने का भी अपना अलग महत्व है। आषाढ़ कृष्ण पक्ष एकादशी की शुरुआत 13 जून को सुबह 9:28 से हो जाएगी और यह तिथि 14 जून बुधवार सुबह 8:48 बजे संपन्न होगी। उदया तिथि में यह व्रत 14 जून को ही रखा जाएगा। योगिनी एकादशी का क्या महत्व है? तो योगिनी एकादशी के दिन व्रत रखने और विष्णु जी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस एकादशी को काफी फलदायी माना गया है। विधि विधान से योगिनी व्रत करने वाले व्यक्ति को 88 ब्राह्मण जोड़ी को भोजन कराने के बराबर फल प्राप्त होता है। उसे वर्तमान और पिछले जीवन के सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। साथ ही अनजाने में हुए गलतियों के उलझनों से भी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा योगिनी एकादशी का व्रत रखने वालों को श्री हरि के चरणों में स्थान की प्राप्ति होती है। व्रतधारी को भगवान विष्णु की मूर्ति को स्नान कराना चाहिए और फूल धूप से उनकी पूजा करनी चाहिए। इस दिन ब्राह्मणों एवं जरूरतमंदों को चीजों का दान करना भी बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन क्या करें? तो योगिनी एकादशी के दिन श्री हरि के भजन करें, उनके नामों का जाप करें। इस दिन भजन कीर्तन करने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस दिन व्रत रखने और साधना करने से भी सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। इस दिन केवल जलीय आहार ग्रहण करना चाहिए। इस दिन अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना चाहिए। जितना ज्यादा संभव हो विष्णु जी के साथ साथ शिव जी की भी उपासना करनी चाहिए, क्योंकि भगवान विष्णु के जो आराध्य हैं वो भगवान शिव जी हैं। योगिनी एकादशी व्रत पूजा की क्या विधि रहेगी? तो एकादशी के व्रत का तीनों लोकों में महत्व है। जो व्यक्ति इन व्रतों को करता है वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है। एकादशी व्रत के नियम दशमी की एक रात्रि यानी कि दशमी तिथि की रात्रि से ही शुरू हो जाते हैं। व्रत दशमी की रात से शुरू हो जाएगा और द्वादशी की सुबह यानी कि जब हम पारण करेंगे तब हमारा जो व्रत है वो खुल जाएगा। और खुलने के वक्त हमें दान आदि करना चाहिए, जिससे कि हमें व्रत का बहुत अच्छे से प्रभाव मिल सके। एकादशी के दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि नित्य कर्म करने चाहिए। स्नान के लिए मिट्टी या तिल का लेप लगाना शुभ माना जाता है। पूजा शुरू करने से पहले संभव हो तो एक कलश स्थापित कर लें और उस पर भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित कर लें, अन्यथा ऐसे भी पूजा कर सकते हैं। उसके बाद अगरबत्ती, दीप आदि से भगवान का पूजन करें।
व्रत की रात्रि को जागरण कीजिए। दशमी की रात से शुद्ध शाकाहारी भोजन करना चाहिए और नमक रहित भोजन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। योगिनी एकादशी की व्रत कथा सुन लेते हैं। तो किंवदंतियों के अनुसार अलकापुरी नामक नगरी पर कुबेर नाम के राजा शासन करते थे। वे भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। वह हेमा माली द्वारा लाई गई पूजा में फूल चढ़ाते थे। हेमा माली की विशालाक्षी नाम की एक सुंदर पत्नी थी। एक बार वे मानसरोवर से फूल लाकर पूजा में न जाकर पत्नी के साथ समय बिताने लगे। दोपहर तक राजा कुबेर उनकी प्रतीक्षा करते रहे। लंबे समय तक प्रतीक्षा करने के बाद वह बहुत क्रोधित हुए और उन्होंने अपने नौकरों को हेमा हेमा नाम का जो माली है उसको खोजने का आदेश दिया। जब नौकर वापस लौटे तो उन्होंने कहा कि हे राजा, वह अपनी पत्नी के साथ आनंद में व्यस्त है। यह सुनकर राजा ने तुरंत अपने सेवकों को हेमा मालिनी को बुलाने के लिए आदेश दिया। उन्होंने माली को अपनी पत्नी से अलग होने का श्राप दिया और मृत्यु लोक में कुष्ठ रोग से पीड़ित होंगे ऐसा कहा। राजा के श्राप से वह तुरंत पृथ्वी पर गिर पड़ा और कोढ़ी हो गया। उन्हें अपनी पत्नी से अलगाव का भी सामना करना पड़ा और मृत्युलोक में कई समस्याओं का सामना करना पड़ा। भगवान शिव की भक्ति के प्रभाव से उसका मन अपने पिछले जन्म के कर्मों को नहीं भूला और वह हिमालय की ओर बढ़ने लगा। वह रास्ते में एक आश्रम में गया और एक संत से मिला। हेम माली उनके पास पहुंचा और उनके चरणों में गिर पड़ा। संत ने माली की पूरी कहानी सुनी और मोक्ष प्राप्ति करने में उनकी मदद करने का फैसला किया। उन्होंने हेम माली को समस्त पापों से मुक्ति पाने के लिए आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की योगिनी एकादशी का व्रत करने की सलाह दी। हेम ने उचित विधि विधान के साथ व्रत का पालन करना शुरू किया। इसके फलस्वरूप वह अपने मूल रूप में आ गया और अपनी पत्नी के साथ खुशी खुशी रहने लगा। ये तो थी कथा योगिनी एकादशी की। अब जान लेते हैं क्या रहेंगे शुभ मुहूर्त। तो एकादशी का प्रारंभ तेरह जून को हो जाएगा सुबह नौ अट्ठाईस पर और चौदह जून को सुबह आठ अट्ठाईस पर ये समाप्त हो जाएगी। योगिनी एकादशी का व्रत चौदह जून को ही रखा जाएगा बुधवार वाले दिन उदय तिथि के अनुसार। अब योगिनी एकादशी के और भी कई शुभ मुहूर्त हैं, तो उसके अंदर विजय मुहूर्त हो जाएगा दो इक्यावन से तीन चवालीस तक और अमृत काल रहेगा छः छब्बीस से लेकर के आठ दो, यानी कि सुबह छः छब्बीस से सुबह आठ बज के दो मिनट तक। निशिता मुहूर्त रहेगा बारह बज के सत्रह मिनट से लेकर के एक बजे तक। योगिनी एकादशी पारण मुहूर्त क्या रहेगा? तो पारण कर पाएंगे हम लोग पंद्रह जून की सुबह छः बजे से लेकर के आठ बजकर बत्तीस मिनट तक। जानकारी आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जय श्री हरि लिखना नहीं भूलना है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching. जय श्री हरि।